हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि आप STOCKS में INTRADAY TRADE कैसे करें। स्पेशली जो लोग बिगनर्स होते हैं, जो मार्केट में नए एंट्री करते हैं, उनको आइडिया नहीं होता है कि हमें किस STOCKS में INTRADAY TRADING करना है और कैसे हमें STOCKS में INTRADAY TRADING की शुरुआत करना है। तो मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट आइडिया बताने जा रहा हूं, स्पेशली बिगनर्स के लिए, कि आप किस STOCKS में INTRADAY TRADE करेंगे और कैसे आप STOCKS में INTRADAY TRADING की शुरुआत करेंगे। तो चलिए इसको सीखते हैं। और ये जो चार्ट है आपका रिलायंस इंडस्ट्रीज का 5 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। सबसे पहले अगर आप INTRADAY TRADING कर रहे हैं तो यहाँ पे आप जो टाइम फ्रेम यूज़ करेंगे वो आप 5 मिनट या फिर मैक्सिमम 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट यूज़ करेंगे। इससे लॉन्गर टाइम फ्रेम वाला चार्ट यूज नहीं करना। INTRADAY में यही दो टाइम फ्रेम वाला चार्ट आपको प्रेफर करना है। तो टाइम फ्रेम आपको आइडिया मिल गया। अब आपको कौन से STOCKS में INTRADAY TRADING करना है। अगर आप मार्केट में नए हैं तो सबसे पहले आपको एफ एन ओ STOCKS को सिलेक्ट करना है। इसी में आपको इनिशियली में INTRADAY TRADE करना है। अब आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि हमें एफ एन ओ STOCKS में INTRADAY TRADING क्यों करना है, क्योंकि यहाँ पे हमारे सामने कुछ एक्स्ट्रा डेटा मिल जाता है जिससे हमें डिसीजन लेने में काफ़ी आसानी होता है। जो STOCKS आपको एफ एन ओ में नहीं रहता है वहाँ पे आपको ज़्यादा डेटा नहीं मिल पाएगा, इसलिए वहाँ पे हमें डिसीजन लेना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है और वहाँ पे हम गलत डिसीजन ले सकते हैं, उसके चांसेस रहते हैं। लेकिन एफ एन ओ STOCKS में हमारे सामने एक्स्ट्रा डेटा रहता है। अगर हम सारे डेटा को एक साथ एनालाइज करके हम यहाँ पे ट्रेडिंग डिसीजंस लेते हैं तो हमारे ट्रेड का जो एक्यूरेसी लेवल होता है वो इंक्रीज हो सकता है। अब कैसे इंक्रीज हो सकता है वो मैं आपको एग्जांपल के जरिए बताता हूँ। अब यहाँ पे हमने रिलायंस के चार्ट को पिक किया है। अब जब आप चार्ट को देख रहे हैं तो एक आप चार्ट देख के ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं। दूसरा जो मैंने आपको बताया था डेटा और एफ एन ओ STOCKS में आप क्या देख सकते हैं, ऑप्शन चेन, वहां से भी आपको काफ़ी कुछ आइडिया मिल जाएगा कि हमारे लिए सपोर्ट कौन सा है, रेजिस्टेंस लेवल कौन सा है, और वहां से ट्रेडिंग डिसीजंस आसान हो सकता है। तो सबसे पहले हम चार्ट रीडिंग यानी हम प्राइस एक्शन को देखते हुए ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। अब देखिए लास्ट ट्रेडिंग सेशन रिलायंस कहाँ पे क्लोजिंग दिया था, क्लोजिंग दिया था आपका 2600 करीब, और ये जो लेवल था वो रेसिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ हमें दिखा था। उसके बाद आज यानी ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर को प्राइस आपका नीचे आया, गैप डाउन ओपन हुआ, लेकिन गैप डाउन ओपन हुआ है और जिस प्राइस पे ओपन हुआ है वही इसका हाई बन गया, यानी यहाँ पे ओपन इक्वल टू हाई दोनों एक बराबर है। तो यहाँ पे हमारे सामने एक स्ट्रेटजी आ जाएगा, open equal to high trading strategy. यानी जब भी कोई STOCKS निफ्टी या बैंक निफ्टी कोई भी जिसका ओपन और हाई बराबर हो, तो हमें क्या करना, प्राइस जैसे ही नीचे जाएगा इस हाईएस्ट पॉइंट को हम एसएल रखेंगे या इससे थोड़ा सा ऊपर एसएल रख के हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे। और यहाँ पे हमें डेटा देखने की जरूरत नहीं है, अगर आप डेटा देखते हैं तो आप अपने ट्रेड का एक्यूरेसी और इंक्रीज कर सकते हैं, नहीं तो इसके बेसिस पे भी ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे हम आसानी से क्या कर सकते हैं, 2580 के आसपास सेल करके 2550 फर्स्ट टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं, जहाँ पे हमें 1.25% का रिटर्न मिल जाएगा, यानी 1% से ज़्यादा का रिटर्न हमें आसानी से मिलता हुआ दिख जाएगा। और यहाँ पे आप चाहो तो आसानी से ऑप्शंस में भी ट्रेड कर सकते हो। आप 2600 के यहाँ पे पुट ऑप्शंस को आसानी से बाय करके ट्रेड इनिशिएट कर सकते हो। तो इस तरीके से ट्रेड किया जा सकता है। लेकिन हमारे सामने दूसरा ऑप्शन भी है डेटा। यहाँ से भी हम एक बार कंफर्मेशन ले लेंगे जिससे हमें और ज़्यादा कॉन्फिडेंस आएगा। और अगर आप बिगनर्स हैं तो दोनों जगह से आपको कंफर्मेशन लेना बनता है। तो यहाँ पे अब हम डेटा पे आते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमने रिलायंस के डेटा पे आ गया और यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, हम यहाँ पे ओ आई बिल्डअप देखेंगे। और ये डेटा, ये इन्फॉर्मेशन आपको कहाँ पे मिलेगा वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। सबसे पहले आपको डेटा रीडिंग पे ध्यान देना है। हमने यहाँ पे क्या देखा, फर्स्ट 15 मिनट 9:15 से लेकर 9:30 के बीच में यहाँ पे शॉर्ट बिल्डअप हमें देखने को मिल रहा है। और जैसे ही शॉर्ट बिल्डअप हुआ है हम यहाँ पे क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे। और आज अगर हम निफ्टी और बैंक निफ्टी का डायरेक्शन देखें तो वो क्या था, नीचे साइड की तरफ है। यानी हमें रिलायंस के STOCKS को क्यों पिक करना, अब आपको ये कॉन्सेप्ट समझने की जरूरत है। सबसे पहले मार्केट का ट्रेंड निगेटिव है तो हमें यहाँ पे निगेटिव चीज फाइंड करना। सबसे पहला निगेटिव चीज हमें यहाँ पे क्या मिला है, ओपन इक्वल टू हाई, जो कि हमें सेल साइड की तरफ जाने के लिए बोल रहा है, यानी जो मार्केट का ट्रेंड है उसके साथ जाने के लिए बोल रहा है। दूसरा चीज, हमें यहाँ पे पहला 15 मिनट या पहला 5 मिनट में क्या चाहिए, शॉर्ट बिल्डअप चाहिए, जो कि यहाँ पे हमें मिल गया। ये भी हमें मार्केट के ट्रेंड के साथ जाने को बोल रहा है। तो दो चीज हमें यहाँ पे बताया, यहाँ पे हमारा एक शॉर्ट बिल्डअप बनता हुआ दिखा है और open equal to high formation हुआ है और मार्केट का डायरेक्शन भी निगेटिव साइड की तरफ है। तो तीनों हमें एक डायरेक्शन में आता हुआ दिख रहा है, इसलिए हम रिलायंस में ट्रेड करके आसानी से सेंटिमेंट को फॉलो करते हुए प्रॉफिट बना सकते हैं। इसलिए हमने पहला STOCKS इसको पिक किया है। अब यहाँ पे अगर यहाँ पे ओपन इक्वल टू हाई नहीं भी बनता फिर भी हम क्या करते हैं, इस लेवल के आसपास यानी 2575 के करीब हम सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करते, थोड़ा लेट करते लेकिन यहाँ पे करते जरूर। और यही पॉइंट हमारे लिए एसएल के रूप में काम कर रहा होता। और यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस 2550 या फिर 2540 या फिर 2500 तक के टारगेट प्राइस के लिए भी आप ग्रेजुअली जा सकते हैं। देखिए ये नीचे आया है और 2545 के करीब ये गया है और वहाँ से थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करता हुआ दिख रहा है। तो आसानी से यहाँ पे हमें मिनिमम एक परसेंट का प्रॉफिट आसानी से मिल जाता है। और अगर आप ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं और 2600 के पुट ऑप्शंस को भी बाई करते हैं फिर भी यहाँ पे आपको आसानी से ठीक ठाक प्रॉफिट मिल जाता ऑप्शंस में भी अगर आप ट्रेड करते तो। तो इस तरीके से STOCKS का सिलेक्शन करना मार्केट सेंटिमेंट के साथ, अगर मार्केट का डायरेक्शन ऊपर रहे तो आपको यहाँ पे कौन सा स्टॉक सेलेक्ट करना, वैसे स्टॉक सेलेक्ट करना जहाँ पे आपका लॉन्ग बिल्डअप देखने को मिले। और ये सारा कुछ आप फिल्टर भी कर सकते हैं स्कैनर के जरिए। और वैसे स्टॉक सेलेक्ट करना जहां पे क्या हो, ओपन इक्वल टू लो है, जो कि हमें बाई साइड की तरफ जाने को इंडिकेशन देता है। तो इस तरीके से हमने रिलायंस के STOCKS को पिक करके प्रॉफिट बनाया। दूसरा एग्जांपल हम लेना चाहेंगे, दूसरा एग्जांपल जो हम लेते हैं वो हम लेते हैं टीसीएस के चार्ट को। देख सकते हैं यहाँ पे हमने टीसीएस के भी फाइव मिनट के टाइम फ्रेम को देखा है। अब यहाँ पे हम इसके पहला पाँच मिनट के कैंडल को देखें तो क्या हुआ, ऊपर में हमें लॉन्ग टेल देखने को मिला है और लॉन्ग टेल नीचे में भी आया है, लेकिन हमें ऊपर वाले पे फोकस करना है क्योंकि हमें निगेटिव सेंटिमेंट को आइडेंटिफाई करना। मतलब यहाँ पे ऊपरी लेवल पे क्या है, सेलर्स यहाँ पे हमें एक्टिव दिख रहे हैं और हम जल्दी से ओआई डेटा पे आना चाहेंगे और ओआई डेटा में भी यहाँ पे हमें शॉर्ट बिल्डअप देखने को मिला है। मतलब यहाँ पे हम आसानी से सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले बताना चाहूँगा कि ये डेटा आपको मिलेगा कहाँ। ये डेटा आपको धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे आसानी से अवेलेबल हो जाएगा। अगर आपके पास धन में ट्रेडिंग और Demat account है तो जो भी डेटा आप चाहते हैं उसके फ्यूचर के चार्ट को ओपन कीजिए और उस पर्टिकुलर STOCKS का डेटा आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और अगर आपका धन में ट्रेडिंग और Demat account नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, उस लिंक पे क्लिक करके आप धन में अपना ट्रेडिंग और Demat account फ्री में ओपन कर सकते हैं और फ्री में इस डेटा का आप एक्सेस कर सकते हैं। मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि यहाँ पे आपको कोई एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने की जरूरत नहीं है। अगर ये डेटा आप बाहर से लेते हैं तो इसके लिए आपको चार्जेस पे करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे आप फ्री में धन में अपना Demat account ओपन कर सकते हैं और फिर इस डेटा का आप एक्सेस करते हुए अपने ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज कर सकते हैं। ये तरीका है कि ये क्रूशियल और इंपॉर्टेंट डेटा को आप फ्री में एक्सेस कर सकते हैं। इसलिए मैंने आपको ये सारा इन्फॉर्मेशन बताया कि कैसे आप बिना एक्स्ट्रा मनी खर्च किए हुए ट्रेड कर सकते हैं। तो हमने क्या देखा कि शॉर्ट बिल्डअप स्टार्ट हो गया, तो पहला कैंडल हम क्लोज होने देंगे, दूसरा कैंडल के करीब यानी यहाँ पे हम थर्टी थ्री ट्वेंटी फाइव के आसपास हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करेंगे। इस कैंडल का जो हाईएस्ट पॉइंट है वो हमारे लिए स्टॉप लॉस के रूप में काम करता हुआ दिख जाएगा। उसके बाद ऑल द वे प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आया, यानी पहला जो हमारा टारगेट प्राइस होगा वो क्या होगा, थर्टी थ्री हंड्रेड का होगा। उसके बाद यहाँ पे हम थर्टी टू फिफ्टी तक के टारगेट प्राइस के लिए भी जा सकते हैं। और अगर आप ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं तो यहाँ पे आप थर्टी थ्री फिफ्टी के पुट ऑप्शंस को बाई कर सकते हैं अगर ये स्ट्राइक प्राइस है तो, नहीं तो आप 3400 के पुट ऑप्शंस को भी बाइंग करना प्रेफर कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप चाहो तो ऑप्शंस में भी ट्रेड कर सकते हो, लेकिन अगर आप नए हैं तो ऑप्शंस में ट्रेड करना ज़्यादा प्रेफर मत कीजिए। आप यहाँ पे इंट्राडे में ट्रेड कर सकते हैं और कहीं कहीं पे थोड़ा बहुत आपको मार्जिन भी मिलता है, उस मार्जिन का भी आप फ़ायदा उठा सकते हैं। कम पैसे में आप यहाँ पे INTRADAY TRADE इनिशिएट कर सकते हैं। और देखिए ये नीचे आके 3300 के लेवल को हिट कर दिया है। उसके बाद प्राइस आपका और नीचे साइड की तरफ जा रहा है। तो यहाँ पे आप चाहो तो ट्रेलिंग एसएल के जरिए पोजीशंस को और कंटिन्यू कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे उम्मीद है कि प्राइस आपका और नीचे साइड की तरफ जाके एटलीस्ट 2550 या नहीं तो एटलीस्ट 3250 या नहीं तो 3275 के करीब डेफिनेटली जाता हुआ दिख सकता, नहीं तो ऊपर आए तो हमारा ट्रेलिंग एसएल बनाए हुआ, या नहीं तो चाहो तो आप यहीं पे प्रॉफिट बुक करके लगभग 1% करीब यहाँ पे प्रॉफिट आपको आसानी से मिलता हुआ दिख जाएगा। तो इस तरीके से आप बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए हुए पहले के कुछ आवर में, यानी फर्स्ट 1 आवर में आप अपने ट्रेड इनिशिएट करके वहां से प्रॉफिट भी सिक्योर कर सकते हैं। और ये सब काम आप ओ आई बिल्डअप के डेटा से ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको मार्केट के सेंटिमेंट के साथ जाना है। अगर बुलिश मार्केट हो तो आपको बाइंग वाला STOCKS खोजना है और बियरिश मार्केट हो तो सेलिंग वाला STOCKS खोजना है। सो, उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।